कभी सोचाएं कि investment banks जैसे की JP Morgan, Morgan Stanley, BlackRock ये सारे कैसे प्रसे कमाते हैं investment banks वो banks होते हैं जो बहुत से public companies को IPA launch करते हैं ये वो banks होते हैं जो companies को mergers and acquisitions में help करते हैं investment bank के इनके लगाव बहुत से काम होते हैं जो मैं पता नहीं है और ये गामों के वज़े से investment bank एक बहुत अच्छा revenue generate कर सकता है तो तरीका नमबर एक जिससे investment bank revenue generate करता है वो है IPO IPO मितलब initial public offering बहुत से companies जेने अपना company public करना होता है वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग investment bank के पास जाते हैं और बोलते हैं कि we want to do a public offering तो investment banks क्या करते हैं कि वो documentation ready करते हैं और वो सारे documents पूरन ready करते हैं जो saving को required है या फिर कोई और regulation को required है और ये उन companies को public जाने में help करते हैं तो जब ये सारे companies public जाती है तो investment banks इनके कुछ percent of shares को charge कर लेते हैं जैसे कि for example अगर इनका कोई एक share 10 dollars का है तो ये उन share को 5 dollars में purchase कर लेते हैं and then उसे आगे जैसे ही वो company list हो जाती है वो इसे like 15-20 dollars में बेज देते हैं तो ये करकर investment banks का एक बहुत heavy amount of profit generated होता है and for example जैसे कि अगर ldfc का example देख लिए तो ldfc की जो parent company है उसने ldfc bank के साथ merge कर लिया तो ये सारे mergers companies तो इन सारे mergers के documents नहीं बना सकती है ना तो जो company को merge होना होता है वो investment banks के पाई जाती है और वो उन्हें होलती है कि हमें merge करना है तो हमें ये set of documents required है तो आप इन आप ये सारे documents में ready करते हैं कि ये सारे documents company के लिए ready करते हैं तो क्योंकि ये document company को ready करना possible नहीं होता है क्योंकि ये सारे documents से अगर becky ready करेंगी तो उसके बहुत सारे time और resource तो उन्हों waste हो जाएगा तो इससे बेटर है कि वह कोई investment bank के पास चलिए investment bank इसके पदले उनसे piece charge करता है यह एक heavy piece होती है यह उती है but यह company को बहुत सारा time बचा दोती है और कोई भी company के पास इतना power नहीं होता है कि वह अपनी merger या acquisition वाले जो भी problems है वो इस बाषड़ी करें बहुत कंपनी जनने एक्विजिशन करना होता है जैसे कि हम ने किसी और कंपरी को एक्वायर किया था थोड़े दित बहले तो यह पिजिशन के लिए पर इंवस्मेंट बैंक्स उन्हें है और वह सारे डोक्मेंट्स रड़ी करते देदे जिसके वाद आधी अगली कंपनी को किया company X को the wire करना है तो अक्विजिशिघ हैं वह जुंगें वाले फिए फि corn कहता हैं तो यह कुमपनी Rain का कुछ फैर्ड लेते हैं तो investment banks क्या करते हैं कि उनके पास बहुत जादा capital पड़ा होता है तो वो उस capital को उन traders को देते हैं और बोलते हैं कि तुम ये capital से trade करो अगर कोई traders profit generate करता है तो इस तरीके से investment bank banking वाली जो company है वो revenue generate करती है और वोई अगर कोई data loss generate करता है तो वो तो या तो fire किया जाता है या निकाल दिया जाता है तो ये एक problem हो गया ये एक बड़ा problem है traders के लिए है बट company के लिए ये एक अच्छा revenue source है तो investment banks इन सबसे पैसे कमा लेती है अगला जो investment banks का source of income है वो है research और advisory services investment banks जैसे की बता है उसमें बहुत सारे financial experts होते हैं तो ये financial experts को बहुत सारे market के अच्छे stocks के बारे में पता होता है और इन्हें पता होता है कि अच्छे company और अच्छे stocks कौन से है तो ये सारी जो research होती है ये asset management companies को बेज देते हैं तो ये उनके लिए एक अच्छा source of income हो जाता और दूसरी जो चीज है जिससे investment banks revenue generate करती है वो है advisory services investment bank क्या करती है कि वो बहुत सा companies को जिन एडवाइस की ज़रूत होती है या business advice की ज़रूत होती है उनके expansion के लिए या कोई merger related advice होना चाहिए होती है तो advice उन companies को देती है और ये advice तो बहुत है investment banks एक high amount of revenue चार्ज करते है उ आदेशन एक investment bank तो source revenue हो जाता है अगला जो source है वो है private equity investment banks क्या करती है कि वो बहुत सी companies होती है जो सूटी companies होती है जिनने investment की जरूत होती है वो उनमें investment कर देती है और वो company को grow करने के लिए help करती है इसके परदे investment bank क्या करता है कि वो उन companies का equity charge कर लेता है वो उन company से equity ले चैसे वह इक्विटी की प्राईस वहर बढ़ेजहए और इसके वीचे वスकारी और इसके वधेशज़ से इन्वस्मेटज chamber बांगिक्स बहुत जादे ही प्रापिटेबल होते हैं और हम सब्सक्री को पयता है कि सबसी बड़े इन्वस्मीट भ antagon स्यår एज